हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STANDBPSC में। जैसे कि मैं आप लोगों से बोल रखा है कि बिहार सिविल कोर्ट का हिंदी इंग्लिश मैथ में करवा रहा हूँ, ओके। और मैथ का स्पेशल क्लास शाम को सात बजे से चल भी रहा है। आप चैनल पर नए होंगे तो उसे सब्सक्राइब कीजिएगा और टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़िएगा, क्योंकि सौ से अधिक प्रैक्टिस सेट सिर्फ बिहार सिविल कोर्ट के और प्रीवियस ईयर के हो चुके हैं, ओके। तो वो सिर्फ STANDBPSC टेलीग्राम आप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आपको सौ वीडियो मिल जाएगा, पीडीएफ के साथ मिलेगा और सिलेबस के साथ मिलेगा, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ओके दोस्तों। तो आज का ये प्रैक्टिस सेट अठारह नंबर का होगा दोस्तों, ओके। और चलिए, इससे पहले सत्रह प्रैक्टिस सेट हो गया है, आप नहीं देखें तो उसे ज़रूर देखिएगा, ओके, यूनिक प्रकाशन का, ओके दोस्तों। और बहुत सारे प्रकाशन जैसे दृष्टि प्लेटफॉर्म वो है, वो कंप्लीट करवा दिए हैं हम, ओके। यूनिक का भी चल रहा है, यूनिक का बाकी है तो ये भी खत्म होने वाला है लगभग, ओके। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो नाक में नकेल डालना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। नाक में नकेल डालना मुहावरे का मतलब क्या होता है दोस्तों? ऑप्शन है परेशान करना, नाक में नथ पहनना, नियंत्रण में करना, अनियंत्रित करना, ओके दोस्तों। इसमें से क्या राइट आंसर होगा चलिए बताइए। तो देखिए, नाक में नकेल डालना का मतलब ही होता है काबू में करना या किसी चीज़ को नियंत्रण करना, ओके दोस्तों, यानी सी राइट आंसर हो जाएगा, ओके, सी राइट आंसर। जिन दोस्तों ने सी कमेंट किया है उनका बिल्कुल ही सही है दोस्तों, ओके। देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने आपके डिस्प्ले पर। क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। श्रम की साधना से ही राष्ट्र महान होती है। श्रम की साधना से ही राष्ट्र महान होती है। ऑप्शन है श्रम की साधना से ही होती है राष्ट्र महान। इसमें से आपको त्रुटि, एरर पहचानना है, ओके। इंग्लिश में त्रुटि को एरर बोलते हैं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, चलिए बताइए। तो देखिए, होती श्रम की साधना से ही राष्ट्र महान होती है, होती नहीं है, पुल्लिंग शब्द होना चाहिए, होता है होता तो राइट आंसर होता, लेकिन यहाँ पर होती है इसलिए त्रुटि है बी, ओके। तो बी राइट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल ही सही है। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। प्रयत्न है, दिए गए शब्द का पर्यायवाची शब्द का चयन करें, प्रयत्न है। तो आपको बताना है कि प्रयत्न का मतलब क्या होता है, ओके। ऑप्शन है प्रयास, पयोद, श्रेष्ठ, अनायास, ओके। इसमें से क्या राइट आंसर होगा? तो देखिए, प्रयत्न का मतलब होता है प्रयास करना, कोशिश करना, ओके दोस्तों। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? A, okay, A right answer होगा। जिन दोस्तों ने कमेंट किया उनका ये बिल्कुल सही है, ओके। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो हाथ पांव फूल जाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। हाथ पांव फूल जाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। ऑप्शन है हाथ पैर में चोट लगना, सूजन आ जाना, घबरा जाना, दुखी हो जाना। इसमें से क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? देखिए हाथ पैर फूल जाना मुहावरे का मतलब होता है घबरा जाना। ओके दोस्तों, घबरा जाना। तो देखिए सी नंबर में दिया हुआ है, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। जिन दोस्तों ने सी कमेंट किया उनका बिल्कुल ही सही है। ओके दोस्तों, आप लोग बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं और ऐसे ही मेहनत करना है। देखिए पहला क्वेश्चन है, सॉरी पांचवा क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। प्रधानमंत्री लिखा हुआ है सब में, ओके, लेकिन आपको बताना है कि इसमें से कौन सा प्रधानमंत्री है ऑप्शन वाला जो सही होगा। तो देखिए ए राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, ए प्रधानमंत्री ये में जो लिखा हुआ है सही लिखा हुआ है। अभी वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों? तो आप कमेंट कर सकते हैं, पता होगा, ये तो बता देंगे लोग। बताइए कि बिहार का आ, क्या नाम है, बिहार का राज्यपाल कौन है, ये कमेंट कर कर बताइए। तो देखते हैं आप लोग का करंट अफेयर कैसा है। चलिए अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। रिक्त स्थानों को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मुझे नैना पर चोरी का डैश है, मुझे नैना पर चोरी का डैश है। ऑप्शन है संदेह, गर्व, अपमान, मान। इसमें से क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? तो देखिए मुझे नैना पर, देखिए इसमें से बारह क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का मिलेंगे, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सेट है। ओके दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, मुझे नैना पर चोरी का डैश है, क्या होगा, यानी मुझे नैना पर चोरी का संदेह है, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। जिन दोस्तों ने ये कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्यांश का लिए एक शब्द दीजिए। शरण में आया हुआ के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग किया जाता है? शरण में आए हुए के लिए क्या बोलेंगे आप? ऑप्शन है शरणागत, गोपनीय, आगत, शरणीय। ओके दोस्तों, क्या होगा राइट आंसर? तो देखिए शरण में जो आया हुआ है उसे हम शरणागत बोलते हैं। ओके दोस्तों, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। ओके, जिन दोस्तों ने ये कमेंट किया उनका बिल्कुल ही सही है। अगला प्रश्न देखिए, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ऑप्शन है हंस वाहिनी, हंसा वाहिनी, हंस। इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही लिखा हुआ है। ओके दोस्तों, तो देखिए डी नंबर में देखेंगे तो आपका बिल्कुल सही लिखा हुआ है। ओके दोस्तों, बाकी जो है उसमें कुछ ना कुछ गलत है। ओके दोस्तों, तो डी राइट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने डी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। समता, समता का पर्यायवाची क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन है केतु, संकट, बराबरी, असमता। इसमें से क्या राइट आंसर होगा चलिए बताइए। तो देखिए समता का पर्यायवाची, समता मतलब का इक्वलिटी, समानता, बराबर का बोध होता है। ओके, तो ऑप्शन में देखिए बी दिया हुआ है बराबरी, इसलिए बी राइट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द का विलोम चुने। और देखिए, जो practice set Bihar civil court का चलता है मैथ इंग्लिश हिंदी का, वो रोज़ शाम को पाँच बजे चलता है। जो नए व्यूअर होंगे वो ज़रूर जुड़ेंगे। ओके, पाँच बजे रोज़। देखिए, सजीव है, सजीव का आपका क्या बताना है विलोम। ऑप्शन है राजीव, जीव, निर्जीव, जीवित। तो ये राइट आंसर हो जाएगा निर्जीव। ओके दोस्तों, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न रहा आपके सामने कि दिए गए शब्द का विलोम चुने। विलोम से आपके दो प्रश्न पूछे जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। रोगी, रोगी का विलोम क्या होता है दोस्तों? ऑप्शन है योगी, भोगी, निरोगी, बलवान। इसमें से आपको बताना है कि राइट आंसर क्या होगा दोस्तों। देखिए, रोगी का मतलब होता है कि जो बीमार है, ओके, तो इसमें से आपको बताना है विलोम। भाई जो बीमार ना हो तो उसे बीम-, जो बीमार नहीं पड़ता उसे निरोगी बोलते हैं, तो बी राइट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, आप अगर मुझसे पहले कमेंट कीजिएगा तो आपका बोनस मिलेगा, समझ लीजिए। ओके दोस्तों, इसलिए आप पहले कमेंट कीजिए, हम बता देते हैं, और बताने के बाद कमेंट कीजिएगा फिर क्या फ़ायदा आपका लाइव होने का। देखिए, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त वि-, उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ओके दोस्तों, क्या है? उसका भ्राता अच्छा शिक्षक है, उसका भ्राता, उसका भ्राता अच्छा शिक्षक है। तो चलिए बताइए। देखिए, भ्राता यहाँ पर बोल रहा है उसका भ्राता, यानी किसके, किसका भ्राता, किसी का भ्राता, यानी मान लीजिए कि भ्राता का मतलब होता है भाई। ओके दोस्तों, क्या होता है मतलब कि अगर यहाँ पर भ्राता मतलब भाई होता है, इसलिए राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, ऑप्शन में यहाँ पर इसका आंसर दिया है पति, तो पति नहीं होगा, ये गलत है। ओके दोस्तों, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके दोस्तों, सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। हाथ से लिखा हुआ, हाथ से लिखा हुआ, हाथ जो हाथ से लिखा जाता है उसे क्या बोलेंगे दोस्तों? चलिए बताइए। देखिए, जो हाथ से लिखा जाता है उसे हम हस्तलिखित बोलते हैं। ओके, तो देखिए ऑप्शन में कौन सा लिखा हुआ है, ए नंबर। देखिए ए नंबर में हस्तलिखित है, इसलिए ए राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है रिक्त स्थानों को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। ओके, राजा हर्षवर्धन डैश करके लौटे, राजा हर्षवर्धन डैश करके लौटे। ऑप्शन है चोरी, नृत्य, नाटक, दिग्विजय। ओके दोस्तों, तो क्या राइट आंसर होगा? देखिए वाक्य के अनुसार आप देखेंगे तो यानी राजा हर्षवर्धन क्या हो जाएगा, दिग्विजय कर कर लौटे, तो इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। ओके, जिन दोस्तों ने डी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है।
अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तालाब है, क्या है? तालाब है। तो तालाब का पर्यायवाची क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन दिया है बाघ, समुद्र, पोखर, अरी। तो आपको इसमें से बताना है कि तालाब का पर्यायवाची क्या होता है। तो तालाब को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों? पोखर बोलते हैं। बी राइट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है आपके सामने, क्या बताना है इसमें? इसमें बताना है निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो एक, जो एक ही राग अल्पना, एक ही राग अल्पना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता हो। यानी जो एक ही राग अल्पना का मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है उसे क्या कहेंगे? ऑप्शन है कोई बात एक ही बार कहना, एक ही बात को बार बार कहना, कई बात एक साथ कहना, सुर में सुर मिलाना। क्या राइट आंसर होगा? देखिए एक ही राग अल्पना मुहावरे का मतलब होता है ही बात को बार बार कहना। ओके, तो राइट आंसर देखिए बी नंबर में देखिए बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों बी, जिन दोस्तों ने बी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दिए गए शब्द का विलोम चुने। दिए गए शब्द का विलोम बताना है, दिए गए शब्द का विलोम बताना है। ओके, खरा है, खरा का विलोम क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन है खोटा, सोना, साफ, सरल। इसमें से क्या राइट आंसर होगा चलिए बताइए। देखिए खरा का अर्थ होता है शुद्ध या असली। ओके, तो इसका विलोम हो जाएगा खोटा, जो अशुद्ध होता है। ओके, तो राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। ओके, ए राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? ए राइट आंसर हो जाएगा। और जिन दोस्तों ने क्या ए कमेंट किया है तो उनका सही होगा। ओके दोस्तों, जिन दोस्तों ने कमेंट किया उनका सही होगा। ओके, देखिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ओके, अभिषेक दिया हुआ है तो आपको इसमें बताना है कि कौन सा अभिषेक सही लिखा हुआ है। ओके दोस्तों, तो देखिए अब डी नंबर में देखेंगे तो ये अभिषेक सही लिखा हुआ है। ओके दोस्तों, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। दो प्रश्न पूछेगा आपको शुद्ध अशुद्ध पहचानने के लिए। ओके दोस्तों, इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। चलिए बताइए। तो देखिए ए नंबर में देखेंगे विस्तार जो लिखा हुआ है सही लिखा हुआ है। ओके दोस्तों, ए राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपके सामने, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। अच्छे चरित्र वालों के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग करेंगे? जो अच्छे चरित्र वाले होते हैं उनके लिए कौन सा शब्द का प्रयोग करेंगे? यानी चरित्रवान। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। ओके, राइट आंसर सी। जिन दोस्तों ने सी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। रिक्त स्थानों को भरना है। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं।
रिक्त स्थानों को आपको भरना है। ओके, देखिए ये रहा आपके सामने प्रश्न। प्रश्न है, मनुष्य को अपनी डैश नहीं छोड़नी चाहिए। मनुष्य को अपनी डैश नहीं छोड़नी चाहिए। ऑप्शन अभिमान, क्रोध, बचपन, मनुष्यता। क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों? देखिए मनुष्य को अपनी मनुष्य मनुष्यता नहीं छोड़नी चाहिए, तभी ना आप कहलाएंगे कि आप मनुष्य हैं जी। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, मानवता जिसको बोलते हैं, इसलिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? डी हो जाएगा। अब देखिए गद्यांश है। ओके, गद्यांश है तो गद्यांश में आपको पहचानना है कि क्या राइट आंसर होगा। ओके, होली के पर्व के पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक डैश है। हिरण्यकश्यप एक राक्षस राजा था, उसका एक बेटा था जिसका नाम प्रहलाद था। डैश भगवान विष्णु का भक्त था। ये बात उनके पिता को पसंद नहीं थी। पिता के कई बार डैश के बाद भी प्रहलाद ने अपने विष्णु। आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। आगे दिया है भक्ति नहीं छोड़ी। हिरण्यकश्यप ने अपने ही बेटों को कई तरह की सजाएं दी। डैश ईश्वर की कृपा से हर बार बार वो बच जाता था। एक दिन क्रोधित डैश हिरण्यकश्यप। देखिए ये जो फिल इन the blanks है, नीचे ऑप्शन दिया है, यही आपको चुनकर बताना है कि इसमें से परफेक्ट कौन सा होगा। देखिए जो पहला ऑप्शन था गद्यांश, वहाँ पर जो खाली स्थान, उसमें कौन सा शब्द भरा जाएगा दोस्तों? चलिए बताइए, आपने पढ़ लिया होगा तो आपको पता चल गया होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए कथा। ओके, राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, जो गद्यांश था उसका दूसरा खाली स्थान था, उसमें क्या भरा जाएगा? तो उसमें भरा जाएगा दोस्तों वह। ओके, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, जो चौबीस नंबर है इसमें क्या भरा जाएगा? इसमें दोस्तों भरा जाएगा आपका समझाने की बहुत कोशिश की। ओके, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है जो गद्यांश था उसका खाली जो चौथा स्थान था इसमें क्या भरा जाएगा? यानी परंतु उसने एक भी नहीं सुनी, इसलिए राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला है गद्यांश का ही है, लास्ट है, उसमें कौन क्या भरा जाएगा? जो ऊपर गद्यांश दिया है अभी मैंने पढ़ कर बताया, इसमें से क्या होगा? तो इसमें से आपका हो जाएगा होकर। ओके, राइट आंसर बी। अब आ गया व्याकरण, यहाँ से बनाइए आप लोग। चलिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो रंगा सियार मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। रंगा सियार मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। ऑप्शन है एक समान, धोखेबाज, रंगा हुआ सियार, सुंदर सियार। इसमें से क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? तो देखिए रंगा सियार का मतलब होता है कि क्या मतलब होता है, यानी धोखाबाज। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। जिन दोस्तों ने सी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। विपदा है, क्या है विपदा? तो विपदा का पर्यायवाची क्या होता है दोस्तों, आपको पता होगा, चलिए बताइए। देखिए विपदा का मतलब होता है आपदा, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। ओके, पर्यायवाची है अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपके सामने क्या दिया है, दिए गए वाक्यांश के लिए आपको एक शब्द देना है। क्या दिया, लेख की नकल। लेख की नकल के लिए कौन सा ऐसा शब्द प्रयोग करेंगे कि उसके स्थान पर अगर आप डिस्प्लेस भी करेंगे तो वही होगा दोस्तों। ओके, क्या होगा, यानी प्रतिलिपि। क्या करेंगे, प्रतिलिपि। तो बी नंबर में देखिए, बी नंबर में दिया हुआ प्रतिलिपि, इसलिए बी राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है दिए गए शब्द का विलोम चुनना है। ऐश्वर्य मतलब इसके जैसा कोई ना हो। ओके, ऐश्वर्य का विलोम क्या होगा दोस्तों, चलिए बताइए। देखिए ऐश्वर्य का विलोम ही होगा दोस्तों, अगर आपको पता होगा ऐश्वर्या राय के नाम से ही पता चलता हो। ओके दोस्तों, ऐश्वर्य का मतलब होता है कि दरिद्रता। ओके, ऐश्वर्य का मतलब संपन्न, तो इसका विलोम बताना है ना, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से किसमें व्यंजन संधि है? निम्नलिखित में से किसमें व्यंजन संधि है आपको बताना है। तो देखिए उन्नति, देखिए डी नंबर में देखेंगे उन्नति, तो इसमें व्यंजन संधि है। ओके दोस्तों, व्यंजन संधि। ओके, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है दोस्तों? ऑप्शन है कलम, अक्षी, पेड़, सुरंग। इसमें से क्या राइट आंसर होगा? तो देखिए अक्षी जो है ना, ये आपका तत्सम शब्द है। ओके दोस्तों, तत् अक्षी, अक्षी तत्सम है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, इसमें आपको संधि बताना है। संधि से तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। ओके, संतोष या संतोष शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? संतोष शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? सम प्लस तोष। ओके दोस्तों, ये रिपीटेड है, पहले भी बता चुके हैं हम। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है हे ईश्वर उन्हें माफ़ करना, इस वाक्य में कौन सा कारक है? हे ईश्वर उन्हें माफ़ करना, इसमें कौन सा कारक है दोस्तों? तो इसमें आपका संबोधन कारक हो जाएगा। ओके, राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, हिंदी का ये लास्ट प्रश्न है। निम्नलिखित में बताइए कि द्विगु समास किस पद में है। अब बताइए द्विगु समास किस समास में है? ऑप्शन है पंचवटी, आजम, वन गमन, संदर्भ। इसमें से क्या राइट आंसर होगा बताइए। तो देखिए पंचवटी जो है ये द्विगु समास है। ओके, राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। जिन दोस्तों ने कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अब देखिए हम लोग इंग्लिश देखते हैं। ओके, इंग्लिश का प्रश्न रहा आपके सामने। Select the word which means the same as the group of word given. Anything that cannot be avoided. Okay, anything that cannot be avoided कहने का मतलब है कि जिसे टाला ना जा सके, आप जिसे इग्नोर नहीं कर सकते। ओके, तो भाई उसको इंग्लिश में आप क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? इनएविटेबल बोलेंगे। ओके, देखिए कहीं दिया है क्या? देखिए सी नंबर में दिया हुआ है। ओके, इनेविटेबल दिया है। ओके, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, जिन दोस्तों ने सी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही। अगला प्रश्न देखिए, select the antonym of the given word. Mundane दिया है, क्या दिया है? मंडेन। ओके, तो आपको बताना है, आपको सबसे पहले मंडेन का अर्थ पता होना चाहिए। मंडेन का मतलब होता है साधारण या संसारिक। ओके, तो इसका आपको इसमें क्या बताना है? विलोम बताना है दोस्तों। ओके, तो विलोम मैंने क्या बोला, मंडेन का मतलब साधारण या संसारिक, तो असाधारण भी बोल सकते हैं इसका विलोम, तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाएगा। राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न रहा आपके सामने, select the word which means the same as the group of word given. An imaginary ideal society free of poverty and suffering. Okay, suffering का मतलब होता है प्रेरित। ओके, उससे जो होता है। ओके, तो देखिए इसमें आपको बताना है कि ऐसा राज जो एक आदर्श या अच्छा राज हो या कि कोई आइडियल होता है। ओके, जो एक दूसरे से प्रेरित होता है, तो उसमें क्या बोलेंगे? आदर्श राज के लिए आप कौन सा शब्द का प्रयोग करेंगे, यानी यूटोपियन। ओके, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न रहा आपके सामने, select the synonym of the given word. क्या दिया है? गैलेंट दिया है। क्या दिया है? गैलेंट। गैलेंट मीन्स क्या होता है? जो साहसी होता है, जिसे बलवान बोलते हैं, उस सेंस में इसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर आपको साइनोनिम बताना है कि इसके जैसा कौन सा शब्द है, यानी जो हिम्मत वाला होगा तो हिम्मत वाले को करेजस बोलते हैं, तो राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। जिन दोस्तों ने कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, select the synonym of the given word. देखिए साइन समान शब्दों वाला जो शब्द दो प्रश्न पूछेगा। ओके, इसे आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इरा क्या दिया है? एराडिकेट, एराडिकेट दिया है। ओके, तो एराडिकेट मीन्स होता है ख़त्म करना। ओके, जड़ से किसी चीज़ को मिटा देना। ओके, उस सेंस में बोलते हैं। तो इसका समान कौन सा हो जाएगा? एबोलिश। एबोलिश में किसी चीज़ को जड़ से मिटा देना होता है। ओके, तो देखिए डी नंबर में दिया हुआ है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the most appropriate word to fill in the blank. Every good work is the result of cooperation and best wishes of dash people. Okay, आपको यहाँ पर बताना है कि जो खाली स्थान है इसमें से क्या भरा जाएगा। ओके, चलिए बताइए। तो देखिए सेवरल होगा ना, कि मान लीजिए किसी का रिजल्ट अच्छा आया भाई, तो बहुत सारे लोग, बहुत सारे के इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सेवरल, मैनी पीपल। ओके, तो राइट सेवरल पीपल। ओके, तो राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। ओके दोस्तों, जिन दोस्तों ने डी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है select the option that means the same as the given item. To hit the road. To hit the road क्या होगा? देखिए टू हिट द रोड का मतलब होता है कि यात्रा शुरू करना या किसी चीज़ को आप कहीं जा रहे हैं तो कोई भी चीज़ स्टार्टिंग के सेंस में बोलते हैं। ओके, तो देखिए इसके जैसा कौन सा शब्द है, यानी बेगिन वंस जर्नी। ओके, देखिए तो दिया हुआ है, राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। ओके, यात्रा शुरू करना। ओके, इसको दूसरे फॉर्म में बोला गया है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, select the most appropriate option to fill in the blank. Honesty dash to being trustworthy and gaining personal recognition. Okay, इसमें आपको क्या बताना है, जहाँ पर मान लीजिए ईमानदारी होगा। ओके, अगर मान लीजिए कोई किसी चीज़ पर ट्रस्ट करता है, ईमानदार व्यक्ति होगा, वो जल्दी किसी पर टेस्ट कर लेगा। ओके, पर उसका उससे क्या बनता है, एक पहचान बन जाता है। ओके, तो मान लीजिए कोई अफसर है, सिंपल भाषा में समझिए, कोई अफसर है, ईमानदार है, तो क्या उसका कहीं ना कहीं रेफर हो, इधर से उधर उसको भाग दौड़ के जिंदगी हो, ज़िंदगी होती है। ओके, मतलब एक जगह वो फिक्स नहीं होता है, तो उस सेंस में honesty refer to being trustworthy. Okay, तो राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है इसमें करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है कि कौन सा सही है। ओके दोस्तों, तो रिसिप्ट देखिए, सब में तो रिसिप्ट लिखा है, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन सा स्पेलिंग वाला जो है। ए नंबर में देखिए, ए नंबर का रिसिप्ट का स्पेलिंग सही है दोस्तों, बाकी जो है गलत है। ओके, तो इस तरह ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है select the option that means the same as the given item. To have a blast, to have a blast यानी अच्छा समय बिताना। मान लीजिए कोई इंसान है, कोई आपका दोस्त है, आप उसके साथ खूब मौज मस्ती करते हैं, अच्छा समय बिताते हैं, उसके साथ खूब बनता है, तो उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, to have a good time. Okay, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, डी नंबर में देखिए दिया हुआ है, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा। जिन दोस्तों ने डी कमेंट किया उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, select the antonym of the given word, विलोम बताना है, लिबरल। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि लिबरल मीन्स क्या होता है, यानी दानशील या उदार व्यक्ति को बोलते हैं। ओके, तो इसका क्या हो जाएगा, दानशील या खूब जो देता है उसको भी बोलते हैं, देने वालों को लिबरल बोलते हैं। तो इसका विलोम क्या होगा, कंजूस, नीच, क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में, स्टिंजी बोलते हैं। ओके, देखिए डी नंबर में दिए हुए थे, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपको करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है कि इसमें से कौन सा सही है दोस्तों। ओके, तो सही ऑप्शन को आप ध्यान से देखेंगे तो ए नंबर में देखिए हेट्रोजीनियस जो लिखा है इसका स्पेलिंग सही है दोस्तों। ओके, बाकी जो है कुछ ना कुछ इसमें गलत है, स्पेलिंग मिस्टेक। ए नंबर का स्पेलिंग सही है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न रहा आपके सामने, क्या दिया है, select the option that means the same as the given item, bark of the wrong tree. Bark of the wrong tree कहने का मतलब है कि एक कहावत सुने हैं ना, खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। ओके, किसी को भी गुस्सा आता है तो इधर उधर वो करने लगता है, उस सेंस में बोल रहा है। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे आप, यानी टू बी, देखिए दिया हुआ है to be wrong about the reason for a for a, या ऐसे भी बोलेंगे way of doing something. Okay, तो देखिए कहाँ दिया है ऐसा, ऐसा टू मेक नो मिस्टेक नहीं, ये नहीं होगा। और दूसरा ऑप्शन देखिए, to be wrong about reason for a, हाँ तो डी नंबर में देखिए, डी नंबर में दिया हुआ है पूरा। ओके, इसलिए राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the word which means the same as the group of word given concerning appreciation of art. Okay, इसमें आपको बताना है कि कला प्रेमी जो कोई चीज़ बनाता है, जैसे आपका पिक्चर बना लिए, कोई आर्ट हो गया, उस सेंस में उसका प्रयोग करते हैं। ओके, तो इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं, जो कोई चीज़ बनाते हैं जिसके पास कला होता है, टैलेंटेड होते हैं, कला के क्षेत्र में माहिर होते हैं, वैसे लोगों को हम एस्थेटिक बोलते हैं, एस्थेटिक। देखिए बी नंबर में दिया हुआ है तो राइट आंसर बी हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है select the most appropriate word to fill in the blank. A software tool used a road read electronic document is known as क्या कहलाता है। तो समझिए, यानी वैसा व्यक्ति जो इलेक्ट्रॉनिक के सेंस में सॉफ्टवेयर के रूप में डॉक्यूमेंट का प्रयोग करता है, वैसे व्यक्ति को क्या बोलते हैं। तो भाई वो जाहिर सी बात है ब्राउज़र बोलेंगे उसे। तो राइट कंप्यूटर ऑपरेटर वाले इसे बेहतर रूप से जानेंगे और वो लोग होते तो अच्छा से जवाब देते उसका। ओके, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो ये रहा हमारा हिंदी और इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा जो बिहार सिविल कोर्ट का फॉर्म भरे। ओके दोस्तों, हम मैथ का अलग से सेशन करवा रहे हैं तो वहाँ पर आप जुड़िए और मैथ का क्लास कीजिए सात बजे से, सभी लोग जुड़ेंगे और प्रैक्टिस कीजिए। मैथ का जो सिविल कोर्ट का सिलेबस है पूरा ख़त्म करवा देंगे एग्ज़ाम तक, और वो ट्रिक कर लेते हैं, ट्रिक के मदद से बनाए रहे हैं वीडियो, आप देख रहे होंगे। ओके, तो ट्रिक के माध्यम से एकदम लाइव आकर आपको वहाँ पर क्वेश्चन बताया जा रहा है, वहाँ पर जुड़े और उस ट्रिक के मदद से आप प्रैक्टिस करें। ओके दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट के साथ एक नए वीडियो में। ओके दोस्तों, अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करें और टेक केयर, बाय बाय।